बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे Paytm चलाने का सही तरीका क्या है इस टॉपिक के ऊपर। दोस्तों जी हाँ, आज का टाइम है Online ट्रांजैक्शन का या डिजिटल ट्रांजैक्शन का, और सभी लोग इसको Use भी करते हैं और ये काफ़ी पॉपुलर भी होता चला जा रहा है। आप चाहे Paytm use करते हैं, चाहे कोई दूसरी यूपीआई ऐप Use करते हैं, चाहे आप रिचार्ज, इस तरह की बहुत सारे मोबाइल Wallet हैं, चाहे आप इस तरह की कोई सी भी एप्लीकेशन Use करते हैं, आपको सिर्फ एक तरीके का ध्यान रखना है दोस्तों, और अगर आप उसका ध्यान रखते हैं तो आप लाखों रुपए अपने बचा सकते हैं। दोस्तों, इस टॉपिक पर हम यही बात करेंगे और सही तरीका जानेंगे कि किस तरह से आप इस तरह की जो Paytm या इस तरह की कोई दूसरे एप्लीकेशन है उनको आप किस तरह से Use करिए, सेफली Use कीजिए और अपने किस तरह से आप पैसा बचा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो तरीका, और इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आप मेरी बात को समझ सकें कि मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ। तो चलिए जानते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखिए अपने Paytm या हम दूसरे एप्लीकेशन जो Use करते हैं, जैसे कि मैं भी Use करता हूं, तो हम सिंपली उसको ओपन करते हैं। ओपन करके हम उसमें अपना काम कर लेते हैं। चाहे हम किसी को पेमेंट कर रहे हैं, अपने बैंक में पेमेंट भेज रहे हैं, किसी से पेमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं, या और भी एक्स वाई जेड हम बहुत सारे उसमें काम करते हैं। अगर आप Paytm या ऐसी ही दूसरी एप्लीकेशन Use करते हैं तो आप भी इसी तरह का काम करते होंगे। और हम लोग अपने Paytm या अपने Wallet के अंदर पैसा भी ऐड करके रखते हैं, जैसे कि मैंने भी अपने Wallet के अंदर पैसे ऐड किए हुए हैं। तो दोस्तों, अब जो गलती हम करते हैं वो क्या करते हैं दोस्तों, देखिए हमारे Wallet के अंदर पैसे हैं, हम अपने Paytm के अंदर भी अब बैंक अकाउंट ऐड करके रखते हैं, या हम पेमेंट्स बैंक करके इसमें एक अकाउंट भी खुलवा लेते हैं। इसी तरह से आप दूसरे जो भी आपके यूपीआई ऐप्स या दूसरी ऐप्स है, हमारे बैंक अकाउंट उसके साथ लिंक रहते हैं। अब सबसे बड़ी गलती हम जो करते हैं, देखिए हमारा Paytm लॉगिन करते हैं, हम अपना काम करते हैं, लेकिन हम उसको लॉग आउट नहीं करते। आपने कभी ध्यान नहीं दिया होगा, हम उसको लॉग आउट नहीं करते। हम हमने अपना सारा काम किया और काम करने के बाद हम उसे डायरेक्ट बंद कर देते हैं। यही सबसे बड़ी गलती, सबसे बड़ी मिस्टेक होती है दोस्तों, और ये गलती आपको लाखों रुपए का चूना लगा सकती है। आपके ऊपर बहुत ही ज़्यादा आपके ऊपर मुसीबत आ सकती है अगर आप ये गलती करते हैं। दोस्तों, करना क्या चाहिए, आपको अपना Paytm हमेशा ओपन करना चाहिए। ओपन करने के बाद अपना काम करना चाहिए, और काम करने के बाद आप जो भी उसमें जब आप कर लेते हैं तो उसके बाद आपको उसको लॉग आउट भी करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप उसको लॉग आउट नहीं करेंगे तो मान लीजिए आपके आसपास किसी के भी हाथ में आपका फ़ोन लग गया, या आपके दोस्त हैं या कोई भी हैं, वो आपके पेमेंट इसके थ्रू कुछ भी पेमेंट कर सकते हैं या कुछ भी अपने थ्रू अपने पास पैसे भेज सकते हैं या किसी के भी पास पैसे भेज सकते हैं। मान लीजिए किसी स्ट्रेंजर के हाथ में, किसी ऐसे इंसान के हाथ में जो जिसकी इसी तरह की आदत है पैसे लेने देने की, तो वो आपसे इसमें से पैसा निकाल सकता है। या मान लीजिए आपका कभी फ़ोन खो गया तो वो भी डायरेक्ट आपके फ़ोन के ऊपर क्लिक करके सबसे पहले आपका Paytm ही ओपन करेगा, और ओपन करते ही उसमें जो भी आपके अकाउंट में पैसे होंगे, जो आपके Wallet में पैसे होंगे, उसका वो मिसयूज़ कर सकता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर अब हम यूपीआई अपना लिंक करके रखते हैं, तो आपने ये ध्यान दिया होगा जब हम यूपीआई से अपने Passbook में, सॉरी, अपने Wallet के अंदर जब हम पैसा ऐड करते हैं तो इसके अंदर कोई ओटीपी भी नहीं आता है। हम डायरेक्ट सिर्फ अपना यूपीआई पिन डालते हैं और उसके अंदर अब पैसे हमारे ऐड हो जाते हैं। अगर किसी को आपका यूपीआई पिन पता है तो वो आपके Paytm को जब ओपन है तो उसमें डायरेक्ट यूपीआई पिन डालकर उसके अंदर सिंपल ही पैसे ऐड कर लेगा और पैसे ऐड करने के बाद वो उसको कहीं पे भी Use कर सकता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो दोस्तों, इससे बचने का सिर्फ एक तरीका है, आप सेफ साइड रहिए, यानी कि आप जब भी Paytm use करते हैं, मान लीजिए आप आपका कभी फ़ोन खोया नहीं है या कभी किसी के हाथ में नहीं लगा, तो ऐसी बात नहीं है कि कभी खोएगा नहीं या खो खो नहीं सकता। दोस्तों, चोरी भी हो सकता है, गिर सकता है या किसी किसी के भी हाथ वो लग सकता है। तो आप सेफ साइड रहिए, अपने Paytm या इस तरह के जो भी आप एप्लीकेशन Use करते हैं, अगर जैसे ही आप उसको लॉगिन करते हैं अपना काम करने के बाद, अपना जो भी अपना पेमेंट वगैरह आपने कुछ भी किया तो उसको करने के बाद आप उसको लॉग आउट ज़रूर कीजिए। लॉग आउट करने के बाद आपको ये रहेगा कि आपका Paytm जो है, जो एक आपका जो एक बैंक अकाउंट है एक तरह का, ये ये आपका बंद हो गया है और जब तक आप इसके अंदर अपना पासवर्ड नहीं डालेंगे तो ये ओपन नहीं होगा। तो इस तरह से आप अगर ये कुछ एक जो ये खास बात थी इसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप लाखों रुपए अपने बचा सकते हैं, अपने अपने आप को आप सेफ रख सकते हैं, अपने आप को धोखाधड़ी से आप बचा सकते हैं। तो दोस्तों, ये एक सिंपल सा तरीका था कि Paytm या इस तरह के दूसरे ऐप्स को आप किस तरह से समझदारी से Use कीजिए। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारे बनाए हुए नए नए वीडियो लगातार मिलते रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।